हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का कैसे हैं आप सभी आसा करता हूँ आप सभी की तैयरी बहुत अच्छी चलिए होगी अच्छे तरह के से पढ़ाई कर रहे होंगे मज तरह के से रह रहे होंगे तो दोस्तों आज है 1 जनुरी 2023 तो आप सभी को Happy New Year और आप सभी को 9 वर्से की सुबकामनाई और आज हम बात करेंगे अंतिम 50 दिनों के महासंग्राम में Day 50 की और इस नए साल के पहले दिन हम अपने GS को Complete कर लेंगे और इस परकार आप लोगों का जो 40 marks का एक portion रहता है GS का वो हम Complete कर ले जाएंगे इस GS के class में अभी तक आप लोगों को Indian Policy, Indian Geography और Economics और इतिहास, Computer ये सारी class मैंने आप लोगों को दे रखे और साथ में वीवीद के topic भी आप लोगों को मैंने करा रहे हैं जैसे कि अंतराष्टी संगठन होगी तो इस 50 class में मैंने आप लोगों को लगभग 40 marks का जो content है उसको तैयार करानी की यहाँ पर कोशिस कर रखी है इसके साथ ये reasoning भी मैंने करा रही है तो reasoning की अलग से class है प्ले लिस्टे बनी है आप लोग reasoning भी देख सकते हैं तो यहाँ पर से आप लोग अपने GS को बहतर बना सकते हैं और अच्छे से अच्छे नमर ला सकते हैं बिलकुल आप लोगों के syllabus के according topic wise मैंने हर एक topic को cover किया है यहाँ पर तो आप लोग इससे benefit ले सकते हैं ठीक है और इसके अलाबा आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस class को share भी कर सकते हैं कि अन्य student भी हैं जो कि इस class का यहाँ पर थोड़ा सा फायदा ले सके और अगर हम पट्वारे लेकपाल के बात करें तो वहाँ पर के लिए important तो रहेगा फोरेस्टिगाट के लिए और कनिसा है जो नए syllabus है कनिसा है का नया syllabus तो उसके लिए भी यह बहुत फायदे मन रहेग क्योंकि JS है जो कि हर किसी में एक ही रहेगी इतिहास तो वही रहने वाला है चाहिए नया syllabus है पुराना syllabus है थोड़ा सा content जो syllabus का है दाइरा वो थोड़ा कम जादा हो सकता है लेकिन मैंने आप लोगों को जादा से जादा deep तो क्या मतलब आप लोगों के exam के point of view से जो UK SSC या आप लोग एक बढ़ियां तरीके से अपने अंतिम जो touch है उसको दें क्योंकि revision आप लोगों ने करना है और 8 December को आपका पटवारी लेकवाल का paper है तो इसी साल है जो कि आप लोगों को selection लेना है इसलिए आप लोग बढ़ियां तरीके से पढ़ें और बेरी सुब कामना है तो चलिए आज की वीडियो को आज हम सुरू करते हैं और हम बात करेंगे आज असयोग आंदोलन से 1947 तक का सफर तो हम देखेंगे भारती इतिहास को आदुनी भारत के इतिहास को आज की वीडियो में हम समाप्त करने वाले हैं इससे पहली की glass में हम लोगों ने देखा था और बहुत सारी चीज़े सीखी थी आप लोग करेंट है फिर भी जरूर देखें 800 important question मैंने आप लोगों को करा रखें आपकी exam point review से important रहेंगे तो आप लोग इसको जरूर देखना देखो इससे पहले हम लोगों ने बाते की थी बहुत सारी बाते की थी 1947 में 1917 में चंपारण आंदुलन की बात की थी ठीक है और उसके बाद हम लोग ने जल्यावाला भाग हत्याकान देखा था खिलापत आंदुलन देखा था और आज हम बात करेंगे असायोग आंदुलन की तो देखो असायोग आंदुलन आप लोगों से पोचा जाता है कब असायोग का मतलब होता है सायोग ना करना और किसका सायोग नहीं करना है ब्रिटिस का यानि कि भारित्यों के द्वारा ब्रिटिस के खिलाप चलाए गया एक आंदुलन है जिसमें हम लोग कह रहे हैं कि हम सायोग नहीं करेंगे सायोग कहां पर नहीं करेंगे जो भी सरकारी पड़ेगा इस चीज़ का अगर हम सरकारी सेवाओं का उपयोग नहीं करेंगे तो उसका नुक्सान किसको होगा बिटेस को होगा क्यों क्योंकि सत्ता पर अभी बिटेस सासन कर रही है तो यहां पर रॉलिक एक्ट है 1929 में हो जाता है 13 अपरेल यह भी हम लोगों ने देखा उसके बाद 1919 में खिलाफत आंदुलन भी हो जाता है तो बहुत सारे आंदुलन हैं एक सानिया पर होते हैं और धिरे धिरे करके यहां पर क्या होता है पहला विस्विद उन्निस सो चौदा से 1908 के बीच मैं पहला यह व गादी जी ने यहां पर असायोग आंदुलन की बाद कही तो यह गादी जी द्वारा चलाया गया पहला सरवजनिक आंदुलन है यह भी आप लोगों को ध्यान में रखना है एक अगरस्त 1929 को इसकी शुरुवात की गई अब देखो इसमें भारतियों ने क्या किया इस आप निर्दप्रा भारत की Made in India हम Made in China को boycott करते हैं और भारत की जो manufacturing है उसको हम ज़्यादा पर्मोट करने के बात करते हैं तो यही चीज़ा उस समय भी कही गई थी कि हम British का British वस्तों का बहिसकार करेंगे और स्वदेश यूग को अपनाएंगे और जो चर्खा है खादी है उसका अधिक्तम यहाँ पर उप्योग किया जाएगा और महात्मा गादी ने स्वयम चर्खा चला के इसको यहाँ पर एक मैसीज भेजा था ठीक है पूरे देश के लिए कि हम खादी का यूज करेंगे और चर्खे से जो भी उत्पादन होगा स्वदेशी उत्पादन तो हम असयोग आंदोलन यहाँ पर हम लोग देखते हैं उसके बाद यहाँ पर आजाता है लॉड रीडिंग 1921 से 1926 के बीच में इसके सासनकाल में यहाँ पर 5 फरवरी 1922 को असयोग आंदोलन के जो लोग थे उन लोगों के द्वारा चौरा-चौरी जो की गोरा फूर पर है वहा जो असयोग आंदोलन की भीड है उनके द्वारा जला दिया जाता है पुलिस चौके को जब 22 पुलिस वालों को ग्रामीडों के द्वारा जिंदा जला दिया जाता है उनकी पुलिस चौके पर आग लगा दिया जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाती है जो आंदोलन अभी तक अहिंसा का मार्ग अपना रहा था गादी जी के जो विचारधा रहा है अहिंसा, सत्याग्रह इन पर चल रहा था लेकिन एक घटना जो के चौरा-चौरी हत्याकांड के होती है उसमें ये जो आंदुलन है वो हिंसा का रूप लेना लग जाता है क्योंकि यहाँ पर 22 पुलिस वालों को यहाँ पर जिंदा जला दिया है तो अब ब्रिटिस जो की अंग्रेज हैं वो भी भारते उपर परहार करेंगे हमने देखा था कि 1929 में 13 अपरेल 1929 जैसे ही हम लोग ने रॉले टैक्टिक के खिलाब आंदोलन करना शुरू किया और बढ़ियां तरीके से हम लोग सभा कर रहे थे अहिंसा के मार्ग पर लेकिन हम लोगों ने देखा कि 13 अपरेल को जल्यावाला बाग हत्या कांड हो जाते है और हमको उस आंदोलन की कित्ती बड़ी मात्रा में यहां पर उसका चुकाना बड़ा हमको 1000 से ज्यादा लोग यहां पर हमारे मारे गे थे भारितियों के 13 अपरेल की दिन लेकिन अगर यही घटना दुबारे रिपीट हो सकती थी क्योंकि 22 पुलिस वालों को तो भारितियों ने जला दिया था जिन्दा तो ब्रिटिसर कहीं न कहीं इस बात का तो यहां पर क्या करेंगे वो बदला लेंगे इसलिए गाधी जी ने यहां पर क्या कर दिया 12 फरवरी 1922 को असरयोग आंदोलोन को वापस ले लिया गाधी जी के परते क्योंकि गाधी जी एक बहुत अच्छी तरीके से इस आंदोलोन को लीट कर रहे थे लेकिन उनके द्वारा अचानक से इस आंदोलोन को वापस लेना एक बहुत बड़ा यहां पर sadback माना जा सकता था ओसमय जो भारती है या फिर अन्य लोग वहां पर थे उनके द्वारा इस चीज को सही नहीं कहा गया गाधी जी के इस फैसले को लेकिन ये कहीं न कहीं एक तरीके से देखा जाए क्योंकि भारती है जो कि खुद अभी तयार नहीं हुए है स्व सतंतोधा मिल पाना असंभव सा नजर आ रहा था जिस कारण गाधी जी ने इस असयोग आंदोलन को वापस दे लिया उसके बाद एगर हम बात करेंगे 1921 में MN रोई MN रोई ने भारती कम्यूनिस्ट पार्टी का गठन किया 1921 में और हम देखते हैं असयोग आंदोलन के ब भारती राष्टी कॉंग्रेस से उससे इस्तीपा देकर नई पार्टी का गठन किया जिसको स्वराज पार्टी कहा जाता है 1923 आप लोगों से बहुत बार क्वेशन पोशा जाता है स्वराज पार्टी की स्तापना किसके द्वारग की गई सियार दास और मोतिलाल नहरु के दारग की गई थी इसी समय 1924 में हाँ जब असरयोग आंदलोन होता है तो उसके बाद जो गादी जी है गादी जी को यहां पर क्या कर दिया जाता है जेल में डाल दिया जाता है छे वरसे की सजा इनको सुनाई जाती है लेकिन इनकी तैपैद खराब हो जाती है जिस खारण 1924 में इनको रिहा कर दिया जाता है जो कि 6 वरसे से पहले ही इनको रिहा कर दिया जाता है तो इन्होंने असरयोग आंदलोन को वापर जब लिया और 14-14 हट्याकांट का पूरी जिम्मेदारी खुद पर ले लिए कि इसकी जिम्मेदार मैं हूँ तो इसले गादी जी ही है ज जिसमें गादी जी अध्यक्ष बनते हैं और ये पहली बार है जब गादी जी भारती राष्टी कॉंग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कि बेलगा ओधिवेशन 1924 यहां पर महात्मा गादी जी क्या बनते हैं पहली बार और एक मात्र इसके बाद कभी नहीं बनते हैं वो अध्यक्ष तो पहली बार आप लोगों को ध्यान में रखना है तो यह बात यहां पर आप लोगों के एकजाम के लिए इंपोटेंट रहेगी देखो जैसे ही यहां पर अगर हम बात करें असहयोग आंदोलन गादी जी ने वापस लिया लेकिन गादी जी के द्वारा जैसे ही वापस ले ले गया आंदोलन तो कहीं न कहीं यहां की युवाओ को इसने नकरात्म ग्रूप से परभावित किया और भारतियों के जो युवावर्ग है क्रांतिकारी जो युवाओ हैं जो कि अभी कॉलेजों में हैं उनके द्वारा किया गया एक क्रांथिकार आंदोलन की सुरुवात की गई और जिसमें हिंदुस्तान रिपब्लिकन ऐसेँशेटन पार्टी की सताफना की जाती है जिसको हम HR A बोलते हैं एच आरे, 1924 में हरे की स्तापना की जाती है किसके द्वारा शचिंद्रणाथ सान्याल के द्वारा और सचिंद्रणाथ सान्याल की एक किताब है बंदी जीवन के लिखक आप लोगों से पूचे जाती है इसमें अन्य सदसी पे थे चंड़ से कर आजात थे इसमें, लेकिन foundation त इसमें बाद में जुड़े थे तो इस परकार आप लोगों को ध्यान में रखना है और यहीं पर राम परसाद बिस्मिल है जो कि एक नारा देते हैं सरपरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है तो यह नारा है जो कि हरे के सज़द से राम परसाद बिस्मिल के द्वारा दिया जाता है इसी दोरान यहाँ पर अगर हम बात करें हरे की हरे एक करांतिकारी वर्गी की रूप में उब्रा और पच्चीस में नौ अगर्स्ट उन्नीसों पच्चीस में नौ अगर्स्ट 1925 की बात है जिसमें काकोरि ट्रेन सड्यंत इसको कहा जाता है इस दिन काकोरि ट्रेन सड्यंत हुआ और जो यह सदसी थे जैसे कि हम बात करें भगाभ सिंग, चंदर से ग़ाजा ऐत सचिंदर रना सान्याल और राम परसाद बिस्मिल इन होने एक अंग्रिया जो कि ट्रेन जा रहे थी जो कि सहारन पूर से लखनो जा रहे थी कहां से सहारन पूर से कहां जा रहे थी लखनो सहरनपूर से लगनो जा रहे थी यह train और इसको इस train का नाम था 8-down train क्या नाम था इसका? 8-down train इसका नाम था आप लोग लिख लेना इसको अपने notes में 8-down train इसका नाम था और इन्होंने क्या क्या जो ट्रेन है उसमेंसे एक डिब्बे में यहाँ पर खजाना भरके जा रहा था कोईला तो उसको इन्होंने क्या कर दिया लूटा यहाँ पर और जैसे ही लूटा तो उसके बाद यह पकड़े गे थे जैसे ही इन्होंने train को लोटा उसके बाद काकोरे train कारण के बाद इनको पकड़ा गया और इन मैसे बहुत से लोगों को फासी देगी जैसे कि अगर हम बात करें असपाक उल्ला खां और रामपरसाद बिस्मिल को और राजेंद्र सिंग और रोसन सिंग इनको क्या किया गया फासी देगी और चंड़ सेकर आजाद भाग गये थे और इनको बाद में पकड़ा गये पकड़ा भी नहीं गया चंड़ सेकर आजाद कभी हाथ में आई नहीं बिलिटी सर्स के और लाश्ट में इन्होंने क्या-क्या खुद को गोली मान ली थी चंद्रसे का राजाद ने ये कभी भी अंग्रेज के गृप्त में नहीं आई यहां पर जो सचिंद्र नुना सान्याल है उनको आज इवन कारावास के सजा सुनाई गई ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है ठीक है दोस्तों तो काकोरी ट्रेन कांड आप लोगों ने देखा इसी समय 1925 में RSS की स्तापना हो जाती है ठीक है राश्टी स्वयम सेवक संग जिसको हम RSS के रूप में अभी जानते हैं वर्तमान में और इसके जो संस्तापक हैं उनका नाह में केशव राव, बाली राम, हेट गेवार ठीक है अब हम बात करेंगे 1925 में एक कानपूर अधिवेशन होता है भारिति राश्टी कॉंग्रेस का 1925 कानपूर अधिवेशन और इस अधिवेशन में सरोजनी नाइडू पहली बार भारती महिला है जो की अधियक्स बनती है तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कि पहली भारती महिला तो वो हैं सरोजनी नाइडू लेकिन अगर हम बात करेंगे पहली महिला तो हम लोग ने इससे पहली वाली क्लास में देखा था एनी बैसेंट है पहली महिला जो कि अध्यक्से बनी है लेकिन अगर हम भारती महिला की बात करेंगे जो कि भारती मूलकी हैं तब वो होगा सरोज निनाइडू जो कि UP की पहली क्या है? राजिपाल उत्तर प्रदेश की पहली राजिपाल भी हैं सरोज दिनाइटू ये बात भी आप लोगों को ध्यान मरखनी है इसी समय फिर 1927 से 1931 के बीश में लॉड इर्विन है जो की भारत के वाइसराई बनते हैं लॉड इर्विन इनके समय में यहाँ पर कुछ घटनाई होती है जैसे कि अगर हम बात करें जो HRA था हम लोगों ने देखा अभी HRA 1924 में इसकी इस्ताफना होई थी यही संगठन जो है वो बदल के फिर HSRA बनाए गया HSRA की इस्ताफना किये गई और यह HSRA का मतलब होता है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन और यह जो सोशलिस्ट सब्द है इसमें जो S से S सोशलिस्ट है S से सोशलिस्ट इस सब्द को यहाँ पर भगस सिंग ने बाद में जोड़ा था ठीक है तो इसलिए HSRA की अगर हम बात करें फिरो सा कोटला मैदाल में इसकी स्तापना की गे थी और भगस सिंग और चंद सेकर आजाद यह सभी लोग इसमें सामिल थे ठीक है दोस्तो सुगदेव इसी में है भगवती चरान बोहरा भी इसी में है तो यह सारी बाते हैं जोकि आप लोगों को HSRA से ध्यान में रखनी है इसी समय भगस सिंग के द्वारा भारती नौ जवान संग की स्तापना की जाती है और आप लोगों के एक जाम में बोचा जाता है बहुत बार भारती नौ जवान संग ठीक है आप देखो 1919 में एक अधिनियम आये था 1919 में तो इसमें ये बात कियी थी कि 10 साल के बाद भारत में एक विदिक आयूग का गठन किया जाएगा तो इसके लिए 1928 में पहली बार साइमन कमिशन को भारत बेजा गया था जिसको वाइट मैं कमिशन के नाम से भी जाना जाता है तो आप लोगों से क्वेशन पोचा जा सकता है कि साइमन कमिशन भारत कब आया तो तीन फरवरी 1928 को ये भारत पहुच जा था तो आप लोगों को इतनी बात यहां पर से ध्यान में रखने है ठीक है हम लोगों ने इस साइमन कमिशन देख लिया अगर हम बात करें इसके बाद तीन अक्टूबर 1928 को लाहोर में साइमन कमिशन जब पहुचता है तो वहाँ पर लाला लास्पात राई होगी और जो क्रांतिकारी युवा है भगर सिंग चन जोसे कराजा तो इन लोगों ने क् पिरोध यहाँ पर दर्जिक्या और गो साइमन के यहाँ पर गो बैक साइमन किसके गो बैक साइमन के यहाँ पर नारे लगाएगे और इसी दोरान भारितियों पर इन लोगों ने लाठी चार्ज कर दी थी बारितियों पर लाठी चार्ज और लाठी चार्ज में लाला लास पत्राई की मृत्यू हो जाती है इसके बाद हम देखते हैं 1929 में INC का एक अधिवेशन होता है जिसको हम लाहर अधिवेशन के नाम से जानते हैं जिसके अध्यक्ष पंडि जवाला नेरू थे और इसी दिन इस अधिवेशन में भार्गती राष्टी कॉंगरिस के द्वारा पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई तो यह क्वेशन आप लोगों के एक जम बहुत बार पोछा जाता है कि लाहर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की सबसे पहले मांग की गई थी तो लाहर अधिवेशन है कॉंग्रेस का 1929 का पंडि जवाला नेरू इसके पड़ा है ठीक है और इस दौरान 26 जन्वरी 26 जन्वरी 1930 को कब 26 जन्वरी 1930 को भारत में पहला क्या बनाया गया स्वतंत्रता दिवस इसको मनाया गया उज दिन तो 26 जन्वरी 1930 को भारती राष्टी कॉंग्रेस के उदारा स्वतंरा दिवस घोशित इसको किया गया था अब देखते हैं हम 1930 में आते हैं 1930 में तो 1930 की अगर हम बात करें 12 मार्च 12 मार्च 1930 को गादी जी के द्वारा एक डाड़ी मार्च की डाड़ी मार्च डाड़ी यात्रा है जो कि शुरुवात की जाती है साबर्मति आश्रम से डाड़ी तक और लगभग ये 322 किलो मीटर की यात्रा है पैदल यात्रा थी और इनके साथ 78 लोग और हैं जो कि जोड़े थे उत्राखंड से भी जोड़े थे तीन लोग आप ल जैसे कि एक का नाम में बता देता हूं जो तिरा आप कानपाल हैं और दो का नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे जैसे ये 6 अप्रेल 1930 को 24 दिन की यात्रा पूरी करने के बाद डाटी पहुंचे डाटी पर इन्होंने नमक कानून तोड़ा था नमक बनाकर समुद और भारतियों की बीज में एक समझोता होता है जिसको हम गाधी इर्विन समझोता कहते हैं और इस समझोती में जो समीने युगा अंदोलन है इसको समाप्त कर दिया जाता है तो 5 मार्च 1931 को समीने अवेगा अंदोलन को इस्तेगित कर दिया जाता है जिसको गाधी इर्वि में वह है गादी जी तो इन दोनों के बीच में यहां पर क्या होता है समज्वोता होता है जिसको गाधी इर्बिन समज्वोता कहा जाता है And 1931 में 1931 में कराची अधिवेशन होता है और इसमें सरदार बना भाई पटेल हैं जो कि पहले अध्यक्ष बनते हैं पहली बार अधिक्ष बंदे सर्द्रवाला पाई पटेल और इन्होंने एक मांग रखे थी और जो मांग थी मौलिक अधिकारों की मांग किस अधिवेशन में मांगी गई थी तो यह 1930 के कराची अधिवेशन में ठीक है तो इतनी बात है जो कि आप लोगों को ध्यान में रखनी है और यहाँ पर जो अगर हम बात करें गाधी इर्विन समझोता तो गाधी इर्विन समझोता में ये बात कही थी कि सबेने अवे गया अंदोलन को समाप्त कर दिया जाएगा और जो भारत है वो लंदन में जो गोल में सम्मेलन है उसमें भाग लेंगे भारती है यानि कि जो भारती राष्टी कॉंग्रेस है वो क्या करेगी गोल में सम्मेलन में भाग लेगी तो इस परकार से तीन गोल में सम्मेलन होते हैं 1931 31 और 32 में एक एक साल के बाद होते हैं और इन सभी तीनों सम्मिलन में एक मात्र भारत के डॉक्टर भिमरा उंबेट कर थे जिन्होंने भाग लिया था और बाकी अगर हम बात करेंगे पहले और दूसरे में जिन्ना ने भी भाग लिया था लेकिन तीसरे में नहीं लिया था और अगर हम गादी जी की बात करेंगे या फिर भारती राष्टी कॉंग्रेस के बात करेंगे तो भारती राष्टी कॉंग्रेस ने 1931 के यानि कि दूसरे वाले गोल में सम्मेलन में भाग लिया था तो ये ब तो दूसरे सम्मिलन में गादी जी जिन्ना और अंबेटकर जी यहां पर जाते हैं और इस समय भारतियों में थोड़ा सा यहां पर अलग अलग मत देखने को मिले गादी जी अलग मत पर थे बीमरा अंबेटकर जी अलग मत पर और जिन्ना अलग मत पर तो इसलिए यहां पर ज जी तो उसके बाद क्या हुआ यहांपर महत्मा गाधी चाहिए और भीमर्य अंबेटकर के बीच में एक समझाता होता है जिसको पूर्ण समझाता कहा जाता है इसमें गाधी जो समझाता हूत है He पूनी समझोते में क्या किया जाता है इस पूना समझोता को आप लोगों को ध्यान में रखना कि मदन मोहन मालवी मदन मोहन मालवी की द्वारा इसकी मध्यस्तता की जाती है और इस समझोते में 148 सीटें 148 सीटें दलित वर्ग के लिए आरिक्षित कर दी जाती है प्रांतों म जो कि यरवदा जेल में हुआ था, कहां पर हुआ था, यरवदा जेल में हुआ था, और इसी समय 1935 में भारत सरकार अधिनियम आता है, और ये अधिनियम हम लोगों ने पढ़ा है, बहुत डिटेल में पढ़ा था, लॉर्ड विलिंगिटन के सासनकाल में 1931 से 36 के बीच में, और 1935 का जो भारत सासन अधिनियम है, इसने भारती सविधान को सरवाधिक परभावित किया है, क्योंकि इसके बहुत सारे एक्ट हैं, जो कि सेम वही एक्ट हैं, या फिर वही कानून है, भारती सविधान ने अप्ला रखे हैं, तो आप लोगों को दिहान में रखना है, ल मैंने आप लोगों को इंडियन पॉलिटी के क्लास में करा रखे, यह अन्तिन 50 दिनों का जो महासंगराम है, उसी के लगभग 5-6 वाली क्लास में मैंने आप लोगों को करा रखा है, तो आप लोगों नहीं को आपर से जाके देखना, उसके बाद आता है आपर लॉड लिन 1936-1943 के बीच में लॉड लितिगो है जो कि यहां पर आते हैं और 1937 में आम चुनाव हो जाते हैं यहां पर भारत में पहली बार क्या होते हैं आम चुनाव यहां पर होते हैं और यह जो आम चुनाव है वो अग्यारा प्रांतु में होते हैं और इन अग्यारा परांतों में ऐसे 8 परांते हैं जो कि Congress के द्वारा जीत ले जाते हैं पञ्जाब, बंगाल और सिंद को छोड़कर कहां को पंजाब, बंगाल और सिंद को छोड़कर 8 रांतों में कॉंग्रेस है जो कि सरकार बनाती है और इसी समय 1949 में दुदि विस्य युद्द भी क्या हो जाता है? शुरू हो जाता है और दुदि विस्य युद्द जैसे ही सुरू हो जाता है तो उसमें जो ये लॉर्ड लिल लित्गो था वो ये कहता था कि भारत जो है वो बिलिटिस का अंग है इसलिए जो भारती हैं वो क्या करेंगे इस युद्ध में अंग्रेजों का सांद देंगे लेकिन ये बात भारती राष्टी कॉंग्रेज ने स्विकारी नहीं और इसका विरोत करने भारती जो सरकार है वो पहुँच गई और ये जो आम चुनाव में भारती राष्टी कॉंग्रेज जीत के आई थी इन्होंने फिर क्या कर देया है पर इस्तिपादे दिया तो इतनी बात है आम चुनाव से आप लोगों को ध्यान में रखनी 1937 के इसी दोरान फिर क्या होता है 1936 में हरी पूरा अधिवेशन होता है भारती राश्टी कॉंग्रेस का जिसमें सरदार ये भगज ये क्या नाम हिनका सुवाश चंद्र बोष जी सुवाश चंद्र बोष यहां पर क्या बनते हैं अध्यक्ष बनते हैं और इन्होंने पटाभी सीता रमया को यहां पर हराया था तिरी पूरा इसके बाद हम बात करेंगे तिरी पूरी अधिवेशन की तिरी पूरी अधिवेशन में फिर अध्यक्ष बनते हैं यहां पर बोष और इसमें इन्होंने हाँ पटावी सिता रमया को इन्होंने तिरिपूरी अधिवेशन महाराया था पहले वाले में नहीं हरीपूरा में नहीं हराया था तिरिपूरी महाराया था और जो पटावी सिता रमया थे वो गाधी जी द्वारा समरती थे गाधी जी चाते थे कि पटवी सीता रमया है जो कि क्या बनें? अध्यक्चिव बनें लेकिन आम सहमती ये हुई या फिर अगर हम वोटिंग पावर की बात करें तो ये बोस जी के पक्षि में जादा वोटिंग हुई तो इसलिए बोषदी को है जो की बनाये गया लेकिन यहापगा गादीजी थोड़े से नाराज हो जाते हैं और फिर बोषद ने क्या-क्या इस्तिपा दे दिया इसी दोरान अगर हम बात करें 17 अक्टूबर 1940 को गादी जी द्वारा व्यक्ति का सत्यागरह शुरू कर दिया गया पाउनार में तो आप लोगों से question पोशा जाता है कि गादी जी द्वारा व्यक्ति का सत्यागरह कब सुरू किया गया दूसरे कौन है नेरो है और पहले कौन है विनोबा भावे अगर हम बात करें इसी दोरान 1940 में 24 मार्च के दिन मुस्लिम लीग का लाहुर अधिवेशन होता है और इसके अधियक्सिता करते हैं मुहमद अली जिन्ना मुहमद अली जिन्ना पहली बार पाकिस्तान के मांग की गोस्टणा करते है इसमें तो आप लोगों से question बोछ आ जाता है कि मोहमद अली जिन्ना ने किस अधिवेशन में पाकिस्तान की मांग रखे है तो 1940 का अलाहुर अधिवेशन ये आप लोगों को दिहान में रखना है या कहा जाता कि एक युद्ध सलाकार परिशत की नियुक्ति के जाएगे भारत में और सविधान बनाने वाला निकाई नियुक्ति के जाएगा क्या क्या जाएगा सविधान बनाने वाला एक निकाई है जो कि यहां पर नियुक्ति के जाएगा और अंग्रेजों ने पहली बार पर 1942 में क्रिप्स मिशन है जो कि भारत में आता है क्रिप्स मिशन तो क्रिप्स मिशन भारत में कब आया ये आप लोगों से पूशा जाता है मार्च 1942 में और इसके अध्यक्ष ते इस टेफोर्ट क्रिप्स ये भी आप लोगों से पूशा जाता है इसके अध्यक्ष और अगर बार पाकिस्तान की मांग को कब वैद्धिता परदान की गई तो किरिपसे मिसन के द्वारा और गादी जी ने इस किरिपसे मिसन को एक इसके लिए एक वाक्य बोला था ये बोला था कि पोस्ट डेटेड चेक है जो किरिपसे मिसन है वो क्या है एक पोस्ट डेटेड चेक है औ और फिर जब ये क्रीब से मिसन असफल हो जाता है तो इसी दोरान भारत में क्या होता है भारत छोड़ो आंदोलन के शुरुआत की जाती है और इसको अगस्त करांथी के नाम से भी जाना जाता है 9 अगस्त 1942 को इसके शुरुआत की जाती है गादी जी के द्वारा और गादी समय जो भी आंदोलन कारी थे अगर हम बात करें गादी जी हो गया और अगर हम बात करें नहरु जी तो इन सभी को क्या कर दिया गया जेलों में बंद कर दिया गया गादी जी को भी जेलों में बंद कर दिया गया और गादी जी को तो पूरे की जेलों में बंद कर दिया गया ठीक है तो इस तरीके से है जो कि भारचोड़ों अंदोलन यहाँ पर शुरू होता है और इसी दोरान क्या होता है INA जो कि अगर हम इसके बात करें आजाद हिंदे फॉंच की 1946 में इसकी स्थापना की जाती है कैपटेन मोहन सिंग के दौरा और उसके बाद 21 अक्टूबर 1943 को 21 अक्टूबर 1943 को आजाद हिंदे फॉंच की स्थापना 1940 होगा है नहीं अनने सोiph MARC में कैपटेन मोहन सिंग के दौरा लेकिन अगर हम इसकी पुनर गठन की बात करेंगे तो सुभाज संद्र बोष जी के द्वारा इसकी पुनर गठन की आ जाता है और आजाद हिंद फॉंस के द्वारा भारी मात्रा में सुभाज संद्र बोष जी के द्वारा एक सेना का गठन की आ जाता है बिदेशों में जापान में रहकर जापान की जापान से और इस दौरान जो INA है INA है इसने सुभाज संद्र बोस नहीं यहाँ पर तीन ब्रिगेड बनाई थी यह question आप लोगों से पोचा जाता है और तीन ब्रिगेडों में एक को नाम दिया था गाधी रेजिमेंट और दूसरे को दिया था नहरू रेजिमेंट और तीसरे को दिया था बोस रेजिमेंट और एकर हम बात करें महिलाओं की तो महिलाओं के लिए इनोंने एक रेजिमेंट बनाया था जिसको रानी जहासी रेजिमेंट के नाम से जाना जाता है तो इतनी बात है आप लोगों को ध्यानवा रखना है इसी दोरान सुभाज चंजर भोस तुम मुझे खून दो मैं तुम्हाँ आजादी दूँगा यह नारा है जो कि उसमें देते हैं ठीक है ठीक है दोस्तों इतनी बात है जो कि 1943 तक आप लोगों ने INC से भी ध्यानवा रखना है और INA यानि कि आजादी दे पहुंच इसके मुख्याले आप लोगों से पोसे जाते हैं तो पहला है सिंगापूर और दोसरा है रंगूर में यह बात आप लोगों को ध्यानवा रखन यह समझोत में एक सविधान बनाने वाली निकाय की नियुक्ति की जाएगी जिसमें सभी भारती होंगी ऐसी इसमें समझोते में बाते की गई थी ठीक है और फिर 1946 में कैबिनेट मिशन है जो कि बारत आता है कैबिनेट मिशन भारत आता है और इसके तीन सदस्यें हैं कैबि और इस मिशन ने भारत में सविधान सभा की स्थापना करने के लिए यहां पर बाते की कई थी भारती सविधान का मौसवदा तैयर करने के इन्होंने सिपारिस की थी ठीक है फिर यहां पर अगर हम देखें लाश्ट योजना आती है भारत में मांट बेटन योजना और इसको योजना के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह योजना लाड मांट बेटन के द्वारा लाई जाती है और जिनको इनके सह पार्टी हैं जो कि प्यार से डिकी कहते थे जिसके कारण इसको डिकी वर्ट योजना के नाम से भी जाना जाता है तीन जून 1947 को यह योजना कैबि की बाद इसने की थी लेकिन अभी मुहर नहीं लगी है इस योजना के द्वारा मुहर तो नहीं लगी है लेकिन अगर हम बात करेंगे इसके बाद जो की अंतिम अधिनियम आता है भारत स्वतंत्रा अधिनियम 1947 तो इस अधिनियम के द्वारा दुई राष्टे सिधान है जो की यहाँ पर दिया गया यानि कि भारत और पाकिस्तान दो नई राष्ट बनाए जाएंगे अगर हम भारत की बात करें तो भारत में परधान मंत्री बनते हैं उसके बाद नहरुजी और भारत का पहला गवर्णर जन्रल बनता है माउंट बेटेन और अगर हम बात करेंगे माउंट बेटेन के बाद कौन बनेगा तो सी राजगोपाला चारी है जो कि भारत के पहले और अंतिम गवर्णर जन्रल बनते हैं ठीक है तो पहला गवर्णर जन्रल भारत का स्वात्यन्तरता के बाद मौन बेटन है लेकिन अगर हम बात करेंगे भारत का पहला भारती गवर्नर जनरल राजगोपाला चारी और अगर आप लोगों से पोचा जाएगा तो अंतिम में भी सी राजगोपाला चारी ही होंगे इसके बाद जब आम चुना हुए तो फिर ये गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर दिया गया अगर हम पाकिस्तान के बात करेंगे तो पाकिस्तान आप लोग जिन्ना मत कर देना कि जिन्ना यहां के परधान मंत्री बने लियाकत अलिक हाँ है जो कि यहां के परधान मंत्री बने थे और गवर्नर जनरल खुद जिन्ना बना तो इस परकार हमारा ये आप लोगों से ये भी question पूशा जाता है कि ये अधिन्यम जो श्वतिन्रता अधिन्यम है ये कब पारित किया तो इस तरीके से आप लोग देख रहे हैं कि भारत है जो की आजाद हो जाता है और पाकिस्तान है जो की दो राष्टों के रूप में भार हो जाता है तो इस परकार हमारा आधुनिक भारत का इतिहास समाप्त हो जाता है और इस तरह के से हम लोगों ने अंतिम पचास दिनों के महा संग्राम को भी समाप्त कर दिया है ठीक है दोस्तों तो अब हमारा GS में सब कुछ कंप्लीट हो चुका है कुछ अगर बचा होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता देना मैं कुछ टॉपिक है उनको करा दूँगा अगर कुछ बचा होगा तो ठीक है तो मेरे हिसाब से तो लगभग लगभग होई चुका है GS आप लोगों के लिए और बा वीडियो में इतना है थैंक्यू सो मच्छ